नमस्कार। वाग्भट जी के स्वास्थ्य सूत्र के बारे में हम देख रहे थे। पहले पचास सूत्र हमने पहले ही वीडियो में देख लिए हैं। अब जो दूसरे पचास सूत्र है वो हम इस वीडियो में देखेंगे। ये पहले पचास सूत्र में बहुत बड़ा भाग था स्वस्थ वृत्त का, यानी कि दिनचर्या ऋतुचर्या के संबंधित भाग था, और इस पचास सूत्र में सबसे बड़ा भाग है सद्वृत्त का। इसके लिए हम देखते हैं कि वाग्भट जी के ये सूत्र में सद्वृत्त के पचास स्वास्थ्य सूत्र है, जो अंतिम पचास है, पहले पचास देख लिए हैं, तो उसमें सद्वृत्त का विवरण कितनी सूक्ष्मता से उन्होंने किया है वो हम देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि वाग्भट जी के जो सौ सूत्र है उसमें से ayurveda का जो मूल है, ayurveda का जो प्रयोजन है, तो अथ भूत दयाम प्रति, यानी कि धर्म के लिए ही ayurveda का प्रयोजन है। इसके लिए चरक संहिता में भी बताया गया है कि जो व्यक्ति भौतिक सुख सुविधा के लिए ही चिकित्सा करता है वो व्यक्ति रत्न राशिम परित्यज्य प्रांशु राशिम उपासते, यानी कि रत्न के राशि को छोड़कर वो केवल धूल मिट्टी के पीछे लगा है, ऐसा ayurveda का कहना है। इसलिए सबसे पहले तो धर्म ही प्राप्तव्य है। ayurveda धर्म को मानता है, धर्म को मूल मानता है। इसलिए हमारे शास्त्रकारों ने ayurveda को वेद के उपवेद के रूप में स्वीकार किया गया है, यानी कि एक प्रकार का वो वेद ही है। तो वेद के समकक्ष जिसको स्थान दिया गया वो है ayurveda. ayurveda जैसे कि सर्वो ही वे, जैसे ही वेद के बारे में ऐसा कहा जाता है कि वेद है वो धर्म का मूल है, यानी कि वेद धर्म मूलम, यानी कि वेद है वो धर्म मूल है। उसी तरह से ayurveda है वो भी धर्म के मूल के रूप में स्वीकार किया गया है। तो धर्मार्थम न अर्थार्थम अथ भूत दयाम प्रति यह सूत्र भी यही कहता है कि धर्म के लिए ही ayurveda का प्रयोजन है, अर्थ और काम के लिए नहीं है। इसलिए सबसे प्रथम ये सूत्र ayurveda का, यानी कि वाग्भट जी सद्वृत्त का वर्णन शुरू करते ही सबसे पहले जो बात बताते हैं वो बताते हैं धर्म की। ashtanga hridayam में वाग्भट जी ने बताया है, सुखार्था सर्वभूतानां मता सर्वा प्रवृत्तयः सुखम न विना धर्म तस्मात् धर्म परो भवेत्। यानी कि ये पूरा का पूरा श्लोक ये है, उसमें से एक पादम ने सूत्र रूप में लिया है। सब भूतों की प्रवृत्ति सुख के लिए होती है, सुख धर्म के कारण आता है। तो धर्म को उप प्रतिपादित के धर्म का आचरण करेंगे तो ऑटोमेटिक सुख आने ही वाला है। सुखार्था सर्वभूतानां मता सर्वा प्रवृत्तयः, सुख धर्म के बिना नहीं आ सकता है। इसलिए जिसको सुख चाहिए वो धर्म के पर आचरण करे, यानी कि धर्म को जाने और धर्म के अनुसार आचरण करे। ये ayurveda का सूत्र है। तो ये धर्म परो भवेत् ऐसा पहला बताया। अब धर्म के लिए धर्म किसको कहते हैं? कोई संप्रदाय विशेष को या फिर कोई इस प्रकार के जो रिचुअल्स है उसके पालन को धर्म करते हैं, तो ये सब बाहर की बात है। धर्म पूरी की पूरी अंदर की बात है। धर्म की व्याख्या करते हुए भी शास्त्रकारों ने बताया है धारयते इति धर्मः, यानी कि जो धारण करता है, मूल्यों को धारण करता है लंबे समय तक समाज व्यवस्था को टिकाने के लिए और आत्मविकास करने के लिए जो आवश्यक मूल्य है उसको धर्म कहा जाता है। इसलिए चोरी परमानेंट नहीं चल सकती है, क्योंकि चोर भी चोरी करने करके आते हैं, दूसरे का लूट कर आते हैं, वो भी आपस में जब बंटवारा करते हैं उसमें प्रामाणिकता रखते हैं, और वो जब तक प्रामाणिकता रखेंगे तब तक ही उसकी चोरी में पार्टनरशिप चलेगी। याद रखिए, चोरी में पार्टनरशिप, लूट में पार्टनरशिप भी ईमानदारी से चलती है, यानी वो भी लोग ईमानदारी का ही उपयोग करते हैं अपने टिकाने के लिए, धारण करने के लिए, अपनी पार्टनरशिप को धारण करने के लिए, अपने पार्टनरशिप को लंबे समय टिकाने के लिए किसकी ज़रूरत होती है? ईमानदारी की होती है, सत्यता की होती है। वो जब तक रहेगा, हालांकि उसका धंधा तो दूसरे से लूट कर चोरी करके लाने का है, लेकिन परस्पर में आपसी बातें तो ही बनेगी जो वो अनिवार्य रूप से इसका पालन करेंगे, नहीं तो वो भी लंबे समय तक टिकेगा नहीं। सब वस्तु को टिकाने वाले ये जो मूल्य है उसको ही भारतीय शास्त्रों ने धर्म ऐसा बताया है। वही धर्म का पालन यहाँ पर वाग्भट जी करने को कहते हैं। और इसके लिए धर्म का जो संस्कार है धीरे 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 वो आता जाता है। धर्म आचरण बाहर से होता है लेकिन समझ अंदर से होती है। इसके लिए बाहर के प्रभाव से धर्म का आचरण नहीं होता है, अंदर के परिवर्तन से होता है और वो सहवास से होता है। सबसे ज्यादा इफेक्ट माता पिता गुरु से भी ज्यादा इफेक्ट मित्र की होती है। इसलिए वाग्भट जी का अगला सूत्र ये बता रहा है कि भक्त्या कल्याण मित्राणि सेवेते तर दूरगः, यानी कि संगति हमारी कैसी है, मित्र हम कैसे रखते हैं उस पर ही हम धर्म का पालन करते हैं कि नहीं वो कहा जा सकता है। इसके लिए इंग्लिश में भी एक कहावत है कि मैन नोन, मानी कि मैन कैसे वो नोन होता है, कंपनी ही कीप्स, यानी कि वो कंपनी जैसी रखता है उसी से आदमी पहचाना जाता है। यहाँ पर यही बताया है कि भक्ति के द्वारा, मतलब एक भक्ति से कल्याण मित्रों का बराबर है सेवन करो, मतलब कल्याण मित्रों के साथ मित्रता करो, वो आपको विकास की ओर ले जाएगा। और इतर यानी कि जो कल्याण नहीं चाहता है, इसका कोई कंसेप्ट नहीं है, इससे दूर रहो। यानी कि वाग्भट जी यहाँ पर सत्संगति की बात करते हैं और दुर्जनों का संग करने का त्याग करने को बोल रहे हैं। आगे का है पापम कर्मेति दशदा कायवांग मानसैस्त्यजेत, यानी कि धर्म का पालन करना है तो सबसे पहले ayurveda ये बताता है कि जैसे आपको स्वस्थ रहना है तो पहले क्या खाना है, उससे पहले आपको ये जानना होगा क्या नहीं खाना है। सबसे पहले निदानम परिवर्जनम, यानी कि कारणों का त्याग चिकित्सा का पहले शुरुआत है, पहला स्टेप है। उसी तरह से यहाँ पहला स्टेप बताते हुए कहते हैं कि पाप कर्मेति दशदा कायवांग मानसैस्त्यजेत, ये आचरण कब कर पाएंगे? जब आप पाप कर्मों को छोड़ देंगे तभी और तभी आपकी योग्यता आएगी कि आप कुछ अच्छा कर पाए और उस वो अच्छे करने पर उसका अच्छा परिणाम मिल सके। दस प्रकार के पाप माने हैं। तीन से पाप होते हैं, एक तो हाथ पैर से यानी कि काया से होते हैं, शरीर से होते हैं, दूसरा होता है वाणी से और तीसरा होता है मन से। ये तीन फैक्टर है जो इफेक्ट करता है। तो काया के कितने पाप होते हैं, वाणी के कितने होते हैं और मन के कितने होते हैं, वो यहाँ पर बताया है। वाणी काया से यानी कि शरीर से तीन पाप होते हैं। कौन से कौन से बताए हैं? हिंसा स्तेय अन्यथा कामम कायेन त्यजेत, यानी कि शरीर से हिंसा करना छोड़ दो। अस्तेय यानी कि दूसरे का लूट, दूसरे का मुफ्त का लेना, दूसरे का चोरी करना, वो छोड़ दो। और तीसरा कामम यानी कि परस्त्री गमन और ऐसे अयोग्य जगह पर मैथुन को छोड़ दो। ये तीन होता है वो शरीर से होने वाले पाप होते हैं, वो पाप के फल रोग के रूप में हमको भुगतने पड़ते हैं। तो ये तीन प्रकार के पाप को छोड़ने का वाग्भट जी यहाँ पर बता रहे हैं। उसके बाद वाणी से होने वाले चार पापों के बारे में भी बताते हैं। वो चार पाप कौन से कौन से वो भी बताया है। इसमें पैशून्यम पुरुषानृते संभिन्नालापम वाचा त्यजेत, वाणी के द्वारा ये चार पाप हमेशा होते रहते। उसमें सबसे पहले पैशून्यम, चुगली करना, इसकी बात उधर कह देना जो नहीं कहनी चाहिए उसकी बात उधर कह देना, कोई भी प्रकार की पर्सनल बात किसी की जानते हैं उसका खुला करना, चुगली करना, बात को गड़ा बड़ा चढ़ाकर बताना, जो प्रसंग नहीं है वो प्रसंग की बात बताना। दूसरा पुरुष परुष यानी कि कठोर वाणी का प्रयोग करना, कठोर वाणी का बोलना, किसी को गलत लग जाए इस तरह की हार्ड वाणी को प्रयोग करना, ये एक होता है वाणी से पाप। अनृत झूठ बोलना, मतलब बार बार झूठ बोलना, बिना प्रयोजन का झूठ बोलना, सत्य व्यक्ति के पास भी झूठ बोलना, तो ये होता है अनृत। और संभिन्नालापम यानी कि जो व्यर्थ का बकवाद करना, यानी कि किसी का कोई प्रयोजन ही नहीं है ऐसे बकवास करते रहना, वो चार पाप होता है वो वाणी से होते हैं। तो वाग्भट जी ये बताते हैं वाणी से होने वाले पाप को भी छोड़ो, यानी कि आप चुगली छोड़ दो, कठोर वाणी को छोड़ दो, झूठ बोलना छोड़ दो और व्यर्थ के बकवास को, व्यर्थ की बातों को भी छोड़ दो। आगे कहते हैं व्यापदम अभिध्यानम द्रुग अभिध्याम द्रुग विपर्ययम मनसा त्यजेत। मन से होने वाले तीन पाप है, वो तीन पाप में व्यापादम अभिद्यम, किसी का अनिष्ट चिंतन करना, किसी का बुरा हो जाए इस तरह का चिंतन करना, अभिध्याम किसी का उत्कर्ष देखकर ईर्ष्या करना, जलना, वो पाप होता है। आज बड़े भाग का समाज ये पाप कर रहा है। एक तो ये कर रहा है, हमारे मन में किसी के अनिष्ट का ही चिंतन चलता रहता है, तो किसी का एक्सीडेंट हो जाए, हमारे मित्र को कुछ हो जाए, कोई व्यक्ति का कुछ हो जाए, तो अंदर से हमको आनंद होता है। आपको जानकर ये आश्चर्य लगेगा कि किसी का दुख देखकर सामान्य व्यक्ति को सुख महसूस होता है। इसके लिए वो ये समाचार सुनना चाहता है, कहीं भूकंप आ गया, कहीं बाढ़ आ गई, किसी का कुछ हो गया, किसी की लड़की भाग गई, किसी का लड़का चला गया, वो सुनकर एक प्रकार का सुख होता है कि मैं नहीं हूँ उसमें से, तो वो एक फीलिंग आती है। इसके लिए तो लोग पेपर पढ़ते हैं बड़े भाग के लोग, क्योंकि उसको किसी ना किसी की बात सुनने की चटपटी लगती है। तो वो खास करके व्यापादम यानी कि अनिष्ट चिंतन करते हैं, इसके लिए अनिष्ट सुनने की आदत है और वो वो आदत बनाए है। अभिद्याम यानी कि कोई उत्कर्ष किसी का हो गया तो खुद ईर्ष्या करने लगते हैं। आपने ये गाड़ी ली, बराबर है, वो गाड़ी लेकर आपने वो सब हार पहना या ये सभी पागलपन सब लोग कर ही रहे हैं। जो गाड़ी मुर्दा है, बोनेट उसका मुर्दा है, उसके ऊपर जिंदा फूलों का हार चढ़ाते हैं, तो जिंदा फूल को मुर्दे गाड़ी के ऊपर चढ़ाते हैं। तो ये सब पागलपन है, वो करके आप मिठाई बांटने लग जाते हैं कि मैंने बी एम डब्ल्यू ली। अब वो आप जब मौसी को या नज़दीकी सगे को या किसी को भी देने जाते हैं, तब क्या होता है, उसका स्वाद कैसा होता है, मीठा। लेकिन मौसी को वो मीठा लगता है नहीं, मौसी को वो कैसा लगता है पता है, कड़वा लगता है। उस वो कैसे आप जानेंगे, आपके जाते ही वो क्या बात शुरू करते हैं, लोन ली होगी, किसी का रोल कर दिया होगा इसलिए आ गई, देखते हैं बाद में वो चली जाती है, लोन ऐसे ही लेकर लोग करते हैं, ये सब बातें करने लगते हैं। क्यों? क्योंकि आपने जो गाड़ी ली वो उसकी ईर्ष्या है, अभिद्या है, इसके लिए उसका वर्ताव ऐसा होता है। तीसरा है दृग विपर्ययम, सच्ची बातों पर श्रद्धा नहीं होना। अभी देखिए आप मन का कितना पतन है, ये दो दृग विपर्यय सबके सबको देखने को मिलता है सब पर, क्योंकि आज सत्य बातों पर हमारी श्रद्धा नहीं रही। इसके लिए हमारे वीडियो आप देखिए कितने कम लोग देखते हैं, आप भी कितने लोगों को प्रेरित नहीं करते हैं, क्योंकि श्रद्धा ही नहीं है। सत्य बातों का प्रचार नहीं करना, श्रद्धा नहीं रखना, उसको ऐसे ही टेकन फॉर ग्रांटेड ले लेना, इस तरह की जो मन की स्थिति है वो दृग विपर्यय की स्थिति है, और वो स्थिति में पाप ही सबसे ज्यादा होते हैं जो आज समाज में हो रहे हैं। तो ये मन के छोड़ने का वाग्भट जी बता रहे, ये दस पाप है गंगा दशहरा नामक जो उत्सव आता है वो इसीलिए आता है जेठ महीने में, क्योंकि दस प्रकार के पाप है ऐसा शास्त्रों में बताया है। तो हरंती त्वम दश पापानि तस्मात् त्वम दशहरा स्मृताः। गंगा के ऊपर ऐसा बताया है कि गंगा ये दस पापों को धोती, यानी कि गंगा की समझ से मन की चेतना का वो स्तर आ जाता है कि वो दस पाप से हम मुक्त होते हैं। इसलिए बताया गया है हरंती हरति त्वम दश पापानि तस्मात् दशहरा स्मृताः। इसलिए गंगा दशहरा है। वो दशहरा क्यों है? ये दस प्रकार के पापों को धोने के लिए वो उत्सव आता है, इसके लिए उसको दशहरा कहते हैं। वाग्भट जी ने ये सद्वृत्त में ये दस पाप बताए हैं। अब आपको प्रश्न होगा कि ayurveda में पाप की बात कहाँ से आई, तो मैं बता देता हूँ, और कोई भी पथी में पाप की बात नहीं है, केवल रोग की बात है। लेकिन ayurveda रोग को फल मानता है, पाप को मूल मानता है। यदि रोग को दूर करना है तो पाप को दूर करना होगा, इसके लिए पाप की बात बताई है। आगे देते हैं आत्मवत सततम पश्येत अपि कीट कीट पीपलिकम, यानी कि कीट पीपल कीट पीपीलिका, यानी कि चींटी, कीटक इत्यादि को भी कैसे देखो, आत्मवत देखो। तो आप देख कर चलो, बिना कारण उसको मारो नहीं, बराबर है। तो ये सभी आप ध्यान रखो, क्योंकि वो भी एक आत्मा है, उसके पर उसका उसमें भी एक चैतन्य है। तो ये यहाँ पर वाग्भट जी बताते हैं। उसके बाद कहते हैं अर्चयेत देव गो विप्र वृद्ध वैद्य नृप अतिथिन, इतने लोगों को आदर सम्मान दो। कौन कौन बताए? देव गो विप्र वृद्ध, यानी कि देवता के प्रति, गाय के प्रति, विप्र यानी कि जो विद्वान है उनके प्रति, वृद्ध यानी कि जो वृद्ध है उसके प्रति, वैद्य यानी कि जो चिकित्सक है उसके प्रति, और नृप यानी कि राजा के प्रति और अतिथि के प्रति आदर सत्कार का भाव रखो। न अर्थी न विमुखादिकम न कुर्यात्, कोई व्यक्ति कुछ मांगने आ जाए, किसी की आवश्यकता हो तो विमुख मत करो, अपमान मत करो और उसकी उपेक्षा भी मत करो। तो ये वस्तु जो सद्वृत्त बताया है, इसके आगे के सद्वृत्त में वो बताते हैं कि उपकार प्रधान स्यात् अपकार परे अपि अरो, यानी कि उपकार करने की भावना रखो। जिसने हमारे पर अपकार किए हो उसके प्रति भी उपकार की भावना रखो तो हमारी स्थिति उच्च आएगी। तो ये बताया है उपकार प्रधान, यानी कि हमारी जो विचारधारा हो, मैं कैसे किसी के उपयोग में आ जाऊं वही रखे, किसी का मैं कैसे यूज कर लूं ऐसी भावना बिल्कुल न रखे। औरों को तो शायद हानि करेगी या नहीं करेगी, लेकिन हमको वो बहुत हानि करेगी, हमारी सोच को, विचार को संकुचित कर देगी। आगे बताते हैं संपत विपत्सु एक मनास्यात। यहाँ पर लोग आज ये जरूरी है, हमारे सारे बैलेंस रखने, हार्मोनल बैलेंस रखना है तो संसार में सुख भी आएगा दुख भी आएगा।
हार्मोनल बैलेंस आपको रखना है तो एक मन, एक तरह की आपकी वृत्ति होनी चाहिए। इसके लिए उदाहरण बताया है कि सूर्य जब है वो उगता है तभी रक्त वर्ण का होता है, लाल कलर का होता है, जब अस्त होता है तभी भी लाल वर्ण का होता है। तो ये बताया है कि उदय सविता रक्त रक्त च अस्त समये तथा संपत्तौ च विपत्तौ च महताम एक रूपता। महान लोगों की एक रूपता होती है, या, या वो संपत्ति में भी हो विपत्ति में भी हो। और राम का ऐसा उत्कृष्ट वर्णन देखने को मिलता है। हम राम मंदिर तो बना दिए, लेकिन राम मंदिर का विषय नहीं है, राम राजकीय विषय नहीं है, अपितु राम चारित्र का विषय है, राम जीवन का विषय है। तो मंदिर से शुरुआत कर से हम जीवन जीवन तक पहुंचेंगे तो रामो भूत्वा रामम यजेत, ये हम ला पाएंगे। तो राम ने क्या किया, वन अगले दिन राज्याभिषेक होने वाला था, दूसरे दिन वन में गए, तो वहां पर भी वशिष्ठ बताते हैं कि राम में ये गुण था। क्या गुण था? उन्होंने बताया, आहूतस्य अभिषेकाय विसृष्टस्य वनाय च न लक्षित मया तत्र स्वल्पोपि आकार विभ्रमः। यानी कि जब मैंने उनको बुलाया राज सिंहासन के लिए, राज्याभिषेक के लिए, तो वो पूरी की पूरी उन्होंने कोई सभा नहीं निकाली, पूरी की पूरी उन्होंने यात्रा नहीं निकाली, पूरा का पूरा रोड शो नहीं किया कि चलो मैं जीत गया हूँ, मैं जीत गया हूँ ऐसा करके। तो वो भी एक पर दूसरा ये ऐसा था, सुख पचाने की एक क्षमता थी, इसलिए दुख भी हुआ उनको कि जब बताया कि कल वनवास जाना है, जब मैंने वो बात बताई थी तब भी मैंने देखा, ये बात जब बताई तब भी मैंने देखा, न लक्षित मया तत्र स्वल्पोपि आकार विभ्रमः, यानी कि ऐसा एक भी आकार विभ्रम मुझे देखने को नहीं मिला। उससे न तो उसको बहुत आनंद हुआ ये सुनकर, न तो बहुत दुख हुआ, क्योंकि वो बैलेंस उन्होंने रखा था पूरे जीवन में। तो यहाँ पर भी वाग्भट जी ये बताते हैं कि संपत विपत्सु एक मनस्यात, एक तरह का बैलेंस रखो तो आपको डायबिटीज, ब्लड प्रेशर, कोई भी प्रकार के रोग नहीं आएंगे जो हार्मोनल इनबैलेंस से आते हैं, क्योंकि हम एक प्रकार की वृत्ति नहीं रख पाते हैं। आगे बताया ये तो ईर्ष्येत फले न तू, यानी कि हमारे पास हमको हम सामान्य जीवन जी रहे हैं, संसार में है तो ईर्ष्या होना स्वाभाविक है, तो ईर्ष्या कारण में करो, फल में नहीं। उसके पास गाड़ी है उसकी ईर्ष्या मत करो, वो गाड़ी करने के लिए जो उन्होंने मेहनत की है उसकी ईर्ष्या करो कि मैं भी इतनी मेहनत करूं। कोई विद्वान है उसकी विद्या की ईर्ष्या मत करो, लेकिन विद्या प्राप्त करने के लिए जो परिश्रम उन्होंने किया है वो परिश्रम मैं कैसे करूं उसके लिए ईर्ष्या करो, ताकि आपकी प्रवृत्ति फल लेने में नहीं कर्म करने में जाए। फल लेने में जाएगी, आप शॉर्टकट देखोगे, किसी के पास पैसा आ गया वो धनवान हो गया, मैं कैसे धनवान, वो पैसा कैसे आ जाए, ऐसा नहीं। किस पैसा किस कार्य से आया, मेहनत से आया, परिश्रम से आया, बुद्धि से आया, तो मैं भी ऐसा कैसा प्रामाणिकता से दृढ़ होकर कार्य करूं ताकि मैं फल को प्राप्त करूं। इसके लिए बताया है हेतो ईर्ष्य, यानी कि कारणों में ईर्ष्या करो, फलों में नहीं, बराबर है। तो ये इन्होंने बताया है। तो वो ईर्ष्या उसको प्रवृत्ति कराती है, वो ईर्ष्या उसको आगे बढ़ाने में मदद करती है। आगे बताया काले हितम मितम ब्रूयात अविसंवादी पेशलम, यानी कि काल आने पर बोलना ही पड़े। देखिए बोलना मजबूरी होनी चाहिए, जरूरी नहीं। आ, जब मजबूरी बोलना ही पड़े तभी बोलना है। तो बोलना है कब, तो के काल आने पर। हमेशा बोलते नहीं रहना है, काल आने पर बोलना है। और बोलना अपनी जरूरत से नहीं, औरों की जरूरत से होना चाहिए। और व्यक्ति को जरूरत है तब मैं बोलूं, तब मैं काल पर बोला हूं। जब मैं ही बोलना चालू करता हूं तब तो वो काल पे नहीं बोला हूं। तो वाग्भट जी यहाँ कहते हैं काले हितम, फिर काल पर बोलो तो कुछ भी बोलो तो कहने हितकारक वाणी को बोलो, फिर कम से कम बोलो, मितकारक बोलो, व्यर्थ का मत बोलो, अस अविसंवादी बोलो, यानी कि वाद विवाद वाला न बोलो और व्यर्थ का न बोलो। इस तरह के वाणी के नियम उन्होंने दिए हैं। उसके बाद बताया पूर्वाभिभाषी सुमुख सुशीला करुणा मृदु। ayurveda के ये सभी सूत्र बच्चों को सिखाने जैसे है। उसको यदि व्यवहार सिखाना है, उसको एक इंटीग्रेटेड पर्सनालिटी बनाना है, उसका मानसिक विकास करना है, साथ साथ उसको ये सभी सिखाना है, तो ये सूत्र आप अवश्य सिखाए। पूर्वाभि सामने देखकर बात करो, पूर्वाभिभाषी, फिर सुमुख, आंख से आंख मिलाना सीखो, बराबर है। सामने देखकर पूरा वो संवाद की एक प्रकार की कला है। उसके बाद क्या, सुशीलः करुणा मृदु, यानी कि अपनी बात को अच्छे ढंग से प्रस्तुत करो, करुणामयी वाणी से करुणा रखकर प्रस्तुत करो और मृदुता से सने शनै बिल्कुल शांति से वो बात का प्रेजेंटेशन करो। उसके बाद क्या बताएं, नैक सुखी, कोई भी सुख मिल गया भगवान की कृपा से, मेरे पुण्य के उदय से मिला है, उसमें समाज का भी हाथ है, भगवान की भी कृपा है, वो देखते हुए मेरा कुछ दायित्व बनता है, वो सुख में से मैं और भी लोगों को दूं, हमारे ऊपर की कक्षा को सुख बांटूं और उसके बाद नीचे की कक्षा को। ऊपर की कक्षा में हमारे गुरु होते हैं, भगवान होते हैं, उसका भाग में निकालूं। तो इसके लिए है अकेले सुखी मत हो जाओ, अपने ऊपर वाले जो उपकार करते हैं हमारे ऊपर, कोई व्यक्ति हमको सद्वृत्त का, सद्विद्या का, कोई व्यक्ति सच्चे राह दिखाकर उपकार करता है, तो सुखी जब हमारे पास आ जाए तो हमारी दृष्टि ऊपर जानी चाहिए कि पहले मेरे पर उपकार किसने किसने किए हैं, तो उसके ऊपर, और उसके बाद नीचे जानी चाहिए कि मेरे से नीचे की कक्षा के कौन कौन से है। तो वो सुख को हमेशा बांट कर भोगो, बांट कर भोगने से अगला भी सुख आएगा, वो उत्तम सुख आएगा। आगे बताए न सर्वत्र विश्रब्धः, यानी कि सबके ऊपर विश्वास मत करो। समाज में सत्तर परसेंट जितने तामसी लोग हैं, बीस परसेंट जितने राजसिक लोग हैं और दस परसेंट ही सात्विक लोग हैं। तो सबके ऊपर विश्वास मत करो, सब प्रकार की वेराइटीज होगी, आपको दुख होगा। उसके बाद नुकसान ये होगा कि आप सच्चे व्यक्ति पर भी विश्वास नहीं कर पाओगे, वो आपकी सबसे बड़ी हानि होगी। आपको खराब अनुभव होंगे, गुरु को भी खराब अनुभव होते हैं, बहुत सारे शिष्य छोड़कर चले जाते हैं, बहुत सारे लोग पीछे निंदा करते रहते हैं, बहुत सारे लोग, लेकिन गुरु ये नहीं सोचता है, वो पढ़ाना बंद नहीं करता है, वो ज्ञान की धारा को रोकता नहीं है। वो देखता है कि किसी ने पानी पीकर वमन कर दिया, किसी ने पानी पीकर मेरे सामने ही कुल्ला कर दिया, किसी ने मेरे पास भी थूक दिया पानी, वही पानी का सामने ही उसने कुल्ला किया, थूका, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मैं प्यासी को प्यासे को पानी पिलाना बंद कर दूं। तो संस्था चलाते वक्त हमको भी ऐसे अनुभव होते, बहुत सारे लोग यहाँ पढ़कर चले जाते हैं, पढ़ने के बाद स, नहीं समझ पाते, वो उनकी मानसिक क्षति होती है, उनकी मानसिक दुर्बलता होती है, वो हमारा ही दोष देखते रहते हैं कि यहाँ पढ़ाई नहीं होती है, जबकि हम इसी समय पर पढ़कर आए। यही ayurveda का अध्ययन आप देख सकते हैं, पूरे भारत में हम शिविरें करते हैं, तो इसी समय पर हम आए। क्यों? हमने वृत्ति गुरु समर्पण की रखी, उसके पास ऐसा तो है नहीं, उसको तो अपना ही बटोरना है सब कुछ, गुरुकुल का उपयोग करना है और ज्यादा से ज्यादा आत्मकेंद्रित स्व स्वच्छंदता से जीना है। तो भी हम जाने देते हैं कि चलो प्यासे को पानी पिलाना हमारा धर्म है, विद्या देना हमारा धर्म है। उसी तरह से नहीं विश्वास सबके ऊपर नहीं करना चाहिए। उसी तरह से दूसरा सूत्र है न च शंकितः, सबके ऊपर शंका भी नहीं करनी चाहिए, बैलेंस रहना चाहिए, तो ही हम योग्य व्यवहार कर सकते हैं। जो व्यक्ति ऐसा है तामस, उसके प्रति आपका ये व्यवहार अलग है, विश्वास नहीं करना। लेकिन जो व्यक्ति सात्विक है, सत्वगुण के रास्ते पर है, उसके ऊपर कभी भी मन से भी शंका नहीं करनी चाहिए। सब आदमियों में बहुत बड़ा फर्क होता है और ऐसे लोग इस लाइन में आ जाते हैं, इसके लिए हमारा विश्वास करने में लोग बहुत कठिनाई अनुभव कर करते हैं और उसका परिणाम ही वो भोगते हैं। पाँच पाँच छः छः साल सतत कार्य करने पर भी लोगों को विश्वास नहीं आता है। तो ये एक समाज की दुर्बलता है, क्योंकि उसको अनुभव ऐसे हुए, वो अनुभव को भूल जाना चाहिए था, उसके बदले में वो याद रखते हैं, याद रखते हैं तो सच्चे के ऊपर भी विश्वास नहीं कर पाते हैं। आगे क्या बताते हैं, न किंचित आत्मन शत्रुम प्रकाशयेत, कोई मेरा शत्रु है ऐसा मत बोलो। बहुत लोग गुरु के पास जाओ, अंगद मित्र के पास जाओ, उसको बताओ, लेकिन सबके पास बकवास करके मत फिरो कि वो मेरा शत्रु है, वो मेरा शत्रु है, वो मेरा शत्रु है। क्योंकि हमारे यहाँ नौ बातों को चाणक्य ने भी बताया है और उसके पहले के अर्थशास्त्रों में भी बताया गया है कि नौ बातों को गुप्त रखनी चाहिए। ये नौ बातों में एक कोई मेरा शत्रु है, ये भी बात गुप्त रखनी चाहिए। और मैं किसी का शत्रु हूँ, मैं मुझे वो व्यक्ति शत्रु मानता है, ऐसी भी बात गुप्त रखनी चाहिए। तो दूसरी पंक्ति में ये कहते हैं न किंचित आत्मन शत्रु प्रकाशेत न आत्मानं कस्यचित रिपुं प्रकाशेत, मैं किसी का शत्रु हूँ ऐसा वो मान रहा है, ये भी मत कहो।
अर्थात गुरु को कह सकते हो, अति नजदीकी मित्र को कह सकते हो, परिवार का जो विश्वासु व्यक्ति है उसको कह सकते हो, बाकी सबको ये सब मत कहो। आगे कहते हैं कि न प्रकाशयत अपमानम। मैंने पहले ही बताया था कि नौ बातें जो गुप्त रखने को बताई है उसमें ये बताया है कि अपमान भी गुप्त रखना है। आ, मानापमानम यानी कि मान भी गुप्त रखना है, अपमान भी गुप्त रखना है, मंत्र भी गुप्त रखना है, कुछ औषधि विशेष लेते वो भी गुप्त रखना है। तो ये सभी गुप्त रखने को बताया है। तो अपमान न प्रकाशयत अपमानम ये बताया। फिर न प्रकाशयत प्रभो निस्नेहताम, हमारे पर कोई व्यक्ति हमारी उपेक्षा कर रहा है, ऊपर वाला बॉस हो या गुरु हो, वो भी किसी को बताना नहीं है, उल्टा उसको समझाने की या उसको बदलने की कोशिश करनी चाहिए। वो यदि आप बताते रहेंगे तो हमारे ही लोग उनको कहेंगे और थोड़ी बहुत संभावना होगी उसके प्रसन्नता की, वो भी चली जाएगी। इसके लिए वाग्भट जी ने ये व्यवहार सूत्र बताया है। आगे कहते हैं पराराधन पंडितः, यानी कि दूसरे की साइकोलॉजी को जानकर, मनोविज्ञान को जानकर, उसके अनुकूल क्या होगा वो देखकर आचरण करना है। यानी कि सब सही बातें सभी को नहीं बतानी है, उसमें विवेक रखना है। इसको क्या बात पचेगी उतनी ही बतानी है, उसको क्या बात पचेगी उतनी ही बतानी है। सभी प्रकार के सत्य खुले नहीं करने हैं। कोई सत्य किसके पास खुले करने होते हैं, कोई सत्य किसी के पास खुले करने होते हैं, कोई सत्य किसी के पास भी खुले नहीं करने जैसे होते हैं। तो ये ध्यान में रखकर पराराधन पंडिता मतलब दूसरों को बहुत दुख न हो, बहुत उसका मन व्यग्र न हो, इस तरह से कहे। और भगवत गीता में सेम यही बात बताई है कि दक्षता का गुण बताते हुए भगवत गीता में बताया है कि विद्वान व्यक्ति को कैसे रहना है। तो इसी तरह से विद्वान व्यक्ति को सामान्य न बुद्धि भेदम जनेत अज्ञानाम कर्म संगिनाम, बराबर है। तो बुद्धि भेद का जनन मत करो, अज्ञानी व्यक्ति है उसको बहुत कुछ पता नहीं है, इसलिए हमारा व्यवहार भी ऐसा होना चाहिए। न पीड़यत इंद्रियाणि, इंद्रियों की पीड़ा बहुत मत दो, लंबे लंबे उपवास मत करो, लंबे समय तक प्यासे मत रहो, इस तरह के इंद्रियों का दमन मत करो। और उसके बाद का सूत्र है, आपको बताया हम तो ऐसा नहीं करते हैं, कितना अच्छा है। तो वाग्भट जी आगे का सूत्र बताते हैं, न च एतानि अतिलालयेत। तो आप दूसरा छोर कर रहे हो, अतिलालन मत करो, टीवी देखने मत बैठ जाओ, वीडियो सुनने मत बैठ जाओ, कहीं पर भी क्रिकेट देखने मत बैठ, वो अतिलालन करते हैं। अच्छा खाना, अच्छा ही खाना। अभी क्या करते हैं, मिठाई सब खाते हैं, नीम कोई नहीं खाता है, बराबर है। आयुर्वेद की दवाइयाँ औषधियाँ कोई नहीं लेता है, लेकिन बाकी के आइसक्रीम वगैरह सब खाते हैं। तो अति लालन करते हैं तो हमको रोग होता है। अति लालन भी मत करो, मध्यम मार्ग का अनुपालन करो, ये इनका सूत्र का कहना है। अब कहते त्रिवर्ग शून्यम नारंभम भजेत, जिससे धर्म, अर्थ और काम। आप एक बात याद रखें, आप मानो गीता के सत्संग में आते हो तो धर्म के लिए आए, बराबर। आप व्यापार जाते हो, व्यापार करने को दुकान पर, तो आप अर्थ के लिए गए। और आप शादी में गए किसी मित्र की या मामा की या किसी वो काम के लिए गए, वो तीसरा पुरुषार्थ काम का है। धर्म के लिए जाओ, अर्थ के लिए जाओ, काम के लिए जाओ, तीन ही है। क्रिकेट देखने गए, न तो धर्म के लिए गए, न तो अर्थ के लिए गए, न तो काम के लिए गए। पिक्चर देखने गए, न तो धर्म के लिए, न तो अर्थ के लिए, न तो काम के लिए। तो ऐसे त्रिवर्ग शून्यम नारंभम भजे, ऐसा आरंभ मत करो। अब देखिए वाग्भट का एक सूत्र हम प्रायोगिक में लाएंगे, देश के कितने पैसे बच जाएंगे, कितना फायदा देश को हो जाएगा। आ, कोई व्यक्ति यदि पिक्चर में नहीं जाएगा, भारत का जो कर्ज है ना वो एक ही सूत्र से, ये सूत्र के पालन से ही हट जाएगा, बराबर है। सारे सिनेमा आप देखिए बंद हो जाएंगे, सारे क्रिकेट मैच के स्टेडियम खाली हो जाएंगे। तो फिर हीरो और ये सभी जो एक्टर्स है वो क्या करेंगे, करोड़ों करोड़ों रुपया उसको देते ही है, देते हैं लोग, तो वो भी नहीं जाएंगे, तो देश का कर्ज ऐसे ही पूरा हो जाएगा। वाग्भट का एक सूत्र अपनाने से पूरा का पूरा पूरा हो जाएगा, मतलब बराबर है। हालांकि ये शक्य नहीं है साइकोलॉजिकली, मैं एक कल्पना बताता हूँ आपको, क्योंकि मनुष्य का मन इतना सरल होता तो वाग्भट जी को इतना क्यों बताना पड़ता, इतने सूत्र क्यों लिखने पड़ते। वो जानते हैं कि आदमी ये ही ऐसा आटी फूटी वाला, मतलब ये आ, कर सुनता कुछ है, सोचता कुछ है, करता कुछ और ही है, ये वो जानता है, वो जानते थे हमारी साइकोलॉजी को, बराबर। तो इसलिए लेकिन इन्होंने ये बताया कि आप यदि सज्जन हो, आप यदि आत्मविकास की ओर हो, तो तीन वर्ग शून्य का लगभग मैक्सिमम, कभी करना पड़े बात अलग है मनोरंजन के लिए, लेकिन ऐसे काम कम से कम करो, सबसे ज्यादा तीन वर्ग सिद्धि के लिए काम करो। फिर आगे कहते हैं अविरोधयन, फिर तीन वर्ग की सिद्धि भी कैसे करो, धर्म को विरोध करने वाले अर्थ को मत कमाओ, बराबर है। अर्थ का विरोध करने वाले काम का सेवन मत करो, बराबर है। जैसे मित्र आपको ले जाए दारू पीने के लिए, धर्म के विरुद्ध हो गया, उसके साथ मत जाओ, बराबर है। सगे वाले कहे कि चलो भाई जुआ खेल लेते हैं, युधिष्ठिर को बताया था, लेकिन वाग्भट जी मना कर रहे, सगे है, काम हमारा कर्तव्य है, लेकिन धर्म के विरुद्ध है। इसके लिए बताया अविरोधयन भजे, धर्म के विरोध में जो अर्थ गया उसकी प्राप्ति मत करो। किसी आपको पता चले कि भाई आप जहां नौकरी कर रहे हो दारू बेचने का काम करता है और उसमें वही ट्रेडिंग करता है उसकी, तो आप उसकी नौकरी छोड़ दो। क्यों? क्योंकि वो अर्थ कमा रहे हो धर्म के विरुद्ध आता है। तो इसलिए धर्म के विरुद्ध जब अर्थ आया वो अर्थ व्यक्ति का पतन करता है, आज नहीं तो कल, नहीं तो परसों, नहीं तो पांच दस साल बाद वो करेगा, पतन ही करेगा। धर्म के विरुद्ध का अर्थ, धर्म के विरुद्ध के काम को सेवन मत करो। अविरोधयन भजेत, यानी कि अविरोधी अर्थ काम को ही सेवन करो। आगे बताए सर्वधर्मेषु मतिम, किसी संप्रदाय की टीका टिप्पण के ऊपर मत लग जाओ।
सर्वदर्पण, न तो किसी को बहुत ज्यादा फॉलो करो और न तो बहुत जगह की निंदा करो, मध्यम मार्ग में रहो, मतलब वो भी ओके वो भी ओके, बहुत ऐसी मध्यस्थ स्थिति में रहो। हाँ। किसी एक के पीछे मत चले जाओ, क्योंकि तो हम सर्व को स्वीकार नहीं कर पाएंगे। यदि एक को किसी को हम ज्यादा मान पान देंगे तो स्वीकार सबका करो, लेकिन जो है वो मध्यम मार्ग का अनुसरण करो। आगे कहते हैं चैत्य पूज्य ध्वजादि न आक्रमित। ये यहाँ पर लोगों को थोड़ी अंधश्रद्धा लगेगी, लेकिन नेगेटिव एनर्जी के बारे में ayurveda ये सत्य को स्वीकारता है। देव व्यपाश्रय चिकित्सा में इसकी बहुत बातें हमने की है कि क्या कोई मंत्र से बिच्छू उतर सकता है, क्या कोई सर्प उतर सकता है, क्या मंत्रों की भी कोई शक्ति होती है, क्या ऊर्जा जैसी कोई चीज होती है कि कोई पॉजिटिव ऊर्जा वाला व्यक्ति होता है, कोई नेगेटिव ऊर्जा वाला व्यक्ति होता है, क्या किसी की नजर लग सकती है। ये पूरे के पूरे जो प्रश्न है उसके सारे के सारे उत्तर हमने देव व्यपाश्रय चिकित्सा में दिए हुए हैं। हमारा कंसेप्ट देव व्यपाश्रय चिकित्सा जो ayurveda की सबसे महत्वपूर्ण तीसरी चिकित्सा गिनी जाती है, युक्ति व्यपाश्रय और सत्वावजय चिकित्सा के बाद तीसरी चिकित्सा देव व्यपाश्रय है, उसकी शिविर हमने यहाँ तीन साल पहले रखी थी। तो वो तीन दिन के पूरे के पूरे वीडियो यूट्यूब पर आचार्य मेहुल भाई नामक चैनल पर देव व्यपाश्रय चिकित्सा में है, उसको आप देख सकते हैं। यज्ञ से, जप से, आ, सत्कर्मों से कैसे चिकित्सा हो सकती है। तो यहाँ पर बताया है कि चैत्य पूज्य ध्वजादि वगैरह होते हैं, आज नहीं है, इसके लिए आज हम बात उसकी नहीं करेंगे, लेकिन उसका आक्रमण मत करो, यानी कि छाया को मत लांघो, वहाँ से मतलब कोई ऐसा देवस्थान है वहाँ की अपमान वगैरह मत करो, इस तरह की यहाँ बात बताई गई। आगे कहते हैं नदीम तरेन बाहुभ्याम नाग्नि स्कंदम अभिव्रजेत, यानी कि अनजान पानी में आप तैरने को मत पड़ो। आप देखिए नदी तरेन बाहुभ्याम नाग्नि स्कंदम, कोई अग्नि को यदि किसी पात्र में लेकर उठाने की बारी आई, ऐसा मत करो, बार पवन आ जाएगा, अग्नि लग जाएगी तो आप जल सकते हो। इसके लिए अग्नि को किसी भी पात्र में मत उठाओ, उससे दूर रहो। नदी बाहुभ्याम, बाहु से नदी को मत तैरो। यहाँ पर एक पाँच साल के पहले चार पाँच साल के पहले की बात है, वोकार्ड हॉस्पिटल राजकोट में उनके एक डॉक्टर अनजान एक जगह पर गए, वाटर पार्क देखा, वाटर पार्क देखते ही आ, स्नान करने का मन हुआ, स्नान करने को वो गए। आइए बनी हुई घटना मैं कहता हूँ, मेरे पास वो आए, उनके मित्र थे, मेरे भी मित्र हैं, कॉमन मित्र हैं, उन्होंने मुझे बात कही तुरंत ही। क्या हुआ पता है, यंग डॉक्टर, बहुत बड़ा डॉक्टर एम डी, और वो वाटर पार्क में गए, वहां पर स्नान किया, न जाने पानी कैसा था पता नहीं, बारिश का मौसम था, तुरंत आए, कोई इन्फेक्शन लग गया। इन्फेक्शन लगते ही धीरे धीरे लीवर डैमेज हुआ, उसके बाद किडनी डैमेज हुई, उसके बाद धीरे धीरे तीन चार दिन में ही डॉक्टर को बुला लिया, बम्बई के डॉक्टर आए, उसके बाद लंदन के डॉक्टर आए, पाँच सात दिन में, शायद सात आठ दिन में ही वो बच नहीं पाए, बस इन्फेक्शन लग गया। काश ये वाग्भट का सूत्र वो पढ़ लेते और ये सूत्र कि नदी को अनजान पानी में स्नान नहीं करना है, अग्नि को अनजान अग्नि को लेना नहीं है, अग्नि को उठाकर जाना नहीं, और तीसरा अनजान वृक्ष के ऊपर चढ़ना भी नहीं है। ये भी ayurveda में इसी वाग्भट के सूत्र में आगे बताया है कि वृक्ष को भी आरोहण नहीं करना है, अनजान वृक्षों को भी। तो ये भी आप बात याद रखें। आगे बताते हैं कि संदिग्ध नावम वृक्षम च नारोहे दुष्ट यानवत, जो बताया यहाँ पर संदिग्ध नावम, जो नाव है वो संदिग्ध है, कोई यान संदिग्ध है, आपको शंका आ जाए कि ये कुछ इसमें संदिग्ध बात है तो उसको छोड़ दो। आपको आ जाए कि ये वृक्ष है वो अनजान है, पता नहीं है कौन सा वृक्ष है, वो हो सकता है तुरंत काट मतलब टूट जाने वाला हो, तो आप सीधे गिरोगे नीचे, उसकी शाखा पर पैर रखोगे वृक्ष कट जाने वाला होगा, तुरंत गिरोगे। कोई गोंद वाला होगा, कोई जहरीले वनस्पति होगी तो उसको यदि आपने किया और स्पर्श से उसकी हानि होगी। बहुत सारे फैक्टर होते हैं वनस्पति में, इसके लिए अनजान वृक्ष पर न आरोहे। कैसे? तो कि दुष्ट यानवत, जैसे आप कोई दुष्ट यान होता है तो उसके ऊपर आरोहण नहीं करते हैं, इसी तरह से। फिर न न न नाकस्मात् विलिखित भुवम, यानी कि कारण के बिना भूमि के ऊपर कुछ मत लिखो, ऐसे ऐसी चेष्टाएं मत करो, यानी कि खोदो मत भूमि को। किसी किसी को आदत होती है बेकार के कार्य करते रहते हैं, ऐसे मत करो। आगे कहते हैं चत्वर चैत्यांत चतुष्पथ सुर। अभी क्या है, अभी मोबाइल आ गया तो सब लोग ऐसे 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 करते रहते हैं, बराबर है। पहले माला करते थे तो ऐसे ऐसे करते थे, अभी ऐसे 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 आदत लग गई है। तो पहले ऐसी आदतें थी आदमियों की, क्योंकि भूमि पर बैठते थे, मोबाइल वगैरह था नहीं, तो खोदते मतलब खोदते रहते थे। अभी मोबाइल का ऐसा करते हैं, कोई टीवी का करता है, कोई कुछ, अभी ये हो गया। चत्वर चैत्यंत चतुष्पथ सुरालयान नक्तम न सेवे, रात्रि में कहाँ कहाँ न जाओ, तो बताया है जहाँ चौक पड़ता हो वहां पर चैत्य, यानी कि पहले के काल में एक इस तरह का चैत्य बनाते थे और वहां पर रखते थे खंबे जैसा, तो वहां पर न जाओ। चतुष्पथ चौक पर मत जाओ जो अंधेरा हो वहां पर। सुरालयन मंदिर पर भी मत जाओ, रात्रि पे बंद हो गया तब मत जाओ, क्योंकि वहां पर वो इसलिए बताया क्योंकि वहां पर बहुत सारे जीव जंतु रात्रि पर निकलते हैं घूमने के लिए, उसके ऊपर पैर रंग लग जाएगा, उसका दंश लग जाएगा, ये सभी शक्यताएं रहेगी, इसके लिए मना किया ayurveda ने। फिर क्या कहा, सुना अटवी शून्य गृहम श्मशानानि दिवापि न सेवेत, ऐसे लोग जहाँ कोई न जाता हो ऐसी कहते हैं ना अंधेरी हवेली, बराबर, ऐसी हवेलियों में मत जाओ। फिर शून्य गृहम, जो गृह लंबे समय से बंद हो गया हो घर, ऐसे घर पे भी मत जाओ, क्योंकि वहां पर जो धूली होगी जम रही होगी, बहुत सारे कृमि कीटक आदि होंगे तो वहां पर। और ऐसे हमने देखा था कि हमारे साथ जो एक महाराज साहब के लिए एक बंद बहुत सारे घर पड़ा था, उसमें एक आदमी गया, उसने वहां स्नान किया, न जाने तब से क्या हो गया, उसको एक एलर्जी हो गई सर्दी की, और अभी तक वो मिटी नहीं, क्योंकि उस समय उसको दुर्गंध इतनी आई थी और वो पानी से केवल उसने स्नान किया था, बस लगभग दस साल से घर बंद था। और ये बनी हुई घटना मैं कहता हूँ, तो उसके बाद उसको एलर्जी लग गई। मुझे ये वाग्भट का सूत्र वहाँ याद आ गया कि यहाँ पर तो दिन में भी नहीं जाना चाहिए। आगे बताते हैं, सर्वथा नादित्यम नैक्षेत, सूर्य के ऊपर भूल से भी मत देखो, सूर्य सूर्य को मत देखो, उसकी किरणें हैं वो चक्षु को बहुत नुकसान करने वाली है, इसलिए सर्वथा आदित्यम नेक्षेत, बराबर है। आ, आगे बताते हैं, न भारम सिरसा वहेत। हमारे यहाँ एक गलत परंपरा पड़ी, वो थी सिर पर पानी भरने की। पनिहारी होती थी, वो सिर पर उठाती थी। कभी कभी क्या होगा, ये सिर पर जब पानी उठाते हैं तो सिर पर बना किया है, कोई भी प्रकार का भार है ना, वो यहाँ तक लेना है, यहाँ कभी भी मत लेना। और मैं मैंने ये अनुभव किया, मैंने ये साक्षात देखा ये सूत्र को ऊपर सत्यता को। मेरी जो माँ थी वो गांव में रहती थी, और गांव में इतना राजनीति का भ्रष्टाचार कि वो गांव में पैसे आए तो सब लोग खा जाते थे, डैम नहीं बनाते थे, पानी का कोई बोर नहीं करते थे, तो दो दो तीन तीन किलोमीटर तक पानी भरने जाना पड़ता था। मैं भी वेकेशन में जाता था, मैं भी भरकर मैंने दुख देखे बहुत सारे। तो पानी छोटा सा ऐसा नदी के पास एक वीड़ा होता था, वो वीड़े में से पानी हम लोग भरते थे, कोई डंकी होती तो वहां से दो किलोमीटर की दूरी से, आप याद रखो, मैं साइकिल लेकर जाता था और मैं माँ उठा कर लाती थी। मुझे तब पता नहीं था कि ये इतना नुकसान करेगा, लेकिन ये जो पानी है वो पानी की इतनी क्राइसिस इतनी क्राइसिस सौराष्ट्र में थी, तो वो पानी वो भरकर लाती थी। वो चार पांच महीने थी, वो पांचों को एक सरीखा ट्यूमर हुआ यहाँ, और वो ट्यूमर फिर ठीक नहीं हो पाया। सात आठ साल चिकित्सा चली, ayurveda की चिकित्सा से तो बहुत सारा लाभ हो गया, लेकिन अंतिम में भी जो उनके स्नायु मस्तिष्क के दुर्बल पड़ गए थे वो फिर ठीक नहीं हुए, तो मृत्यु हो गई। लेकिन यह सत्य मैंने देखा कि यह सत्य है कि किसी भी प्रकार का भार लंबे समय तक सिरसा वहन सिर पर रखकर नहीं उठाना है, ये आप याद रखें। कोई यदि उठाता है तो उसको मना करे।
और इसके परिणाम मैंने एक दो नहीं अनेक जगह पर देखा है, लंबे समय तक सिर पर किसी भी प्रकार का भार भार उठाने के लिए सिर है नहीं, वो उठा नहीं सकता है। हमने ये गलत परंपरा संस्कृत के काव्य वालों ने पनिहारी की प्रशंसा करते हुए वो ऐसे ऐसे जाती है, डुलाती है, हिलाती है, ऐसी ऐसी प्रशंसा करके लोगों को गलत मार्ग पर आ, मतलब भरमा दिया और पनिहारी का एक लक्षण बन गया कि माथे पर पानी उठाना है। लेकिन माथे पर कोई भी चीज उठाना भार वाली वो बहुत नुकसानकारक होती है। आप ये ayurveda के सत्य सूत्र को याद रखें और बहुत लोगों को ये नुकसानकारक जो परंपरा है उससे बचाए। आगे न ईक्षेत प्रततम सूक्ष्मम, यानी कि कोई भी वस्तु को सूक्ष्म जो वस्तु है उसको बार बार मत देखो। मानो कि कोई बहुत सूक्ष्म वस्तु है, छोटा लोग हीरे वाले होते हैं जो डायमंड को देखते रहते हैं, उसकी आंखों को बहुत नुकसान होता है और मस्तिष्क को बहुत नुकसान होता है। इसके वो सूक्ष्म को न ईक्षेत प्रततम सूक्ष्म, सूक्ष्म वस्तु को मत देखो बार बार, बराबर है। आ, आ, थोड़ा आराम ले लो और उसके बाद देखो। ये काम भी करना है तो बीच बीच में आराम करो। उसके बाद बताया दीप्त मेध्या प्रियाणी न च ईक्षेत, यानी कि जलती हुई वस्तु को जब कुछ रेन होता है, लोहा को ऐसे करते हैं तो वो, वो ऐसे ऐसे होता है, मतलब पूरे के पूरे एक प्रकार का अग्नि होता है, उसको मत देखो। फिर अमेध्य वस्तु को, जो देखने में प्रिय न हो ऐसी वस्तु को मत देखो, ऐसे पिक्चर मत देखो, हॉरर शो मत देखो, क्योंकि वो अप्रियाणी है, डर लगने वाले चित्र है, वो बच्चों को मत दिखाओ और ये भी मत देखो। फिर क्या बताया है, मद्य विक्रय संधान दाना दानादि नाचरे, यानी कि दारू के संबंधित कोई बात न करो, न तो उसको बेचो, न तो उस क्या एजेंट बनो, न तो उस दारू कंपनी के शेयर लो, न तो उसका संधान यानी कि बनाओ, न तो आदान या प्रदान करो। कोई भी वस्तु जो मद्य के संबंधित है, व्यसन के संबंधित है, उसमें आप किसी भी प्रकार का हिस्सा मत बनो, बराबर है। फिर बताया है कुलच्छायाम नृपदृष्टम व्यालद्रंष्टिर्विषाणिनः, यानी कि नदी के किनारे के जो वृक्ष होते हैं उसकी छांव में मत बैठो, कफ बढ़ेगा, एलर्जी होगी। आगे बताते हैं नृपद्विष्टम, जो राजा पहले के काल में राजा थे, तो सत्य जो नृप थे, मतलब जो व्यवस्थित रूप से राज्य करते थे, उसके द्वेषी का संग मत करो। यानी कि संत भी होता है, राजा भी होता है, उसके जो वो जो व्यवस्थित रूप से कार्य करता है, कोई कोई लोग उसके द्वेषी बन जाते हैं, क्योंकि उसको ईर्ष्या होती है, बराबर। ईर्ष्या के कारण उसमें द्वेष आ जाता है, द्वेष आ जाता है तो वो दूसरे को भी बिगाड़ना काम करता है, इसके लिए उसका संग भी मत करो जो नृप संत इत्यादि का जो द्वेष करता हो। आगे बताए व्याल द्रौष्ट्री विषाणिनः, शिकारी जो पशु होते हैं, दांत वाले पशु होते हैं, विष वाले पशु वगैरह होते हैं, उससे दूर रहो, उसका सेवन मत करो, बराबर है। आगे आया है कि पशुओं से दूर रहो ऐसा तो बताया। अब बताया है हीन हीनान अनार्य अति निपुण सेवाम विग्रहम उत्तमैः, मतलब हीन जो लोग है, बराबर है, अनार्य लोग हैं, अति निपुण यानी भी बहुत ऐसी बहुत बारीकाई से बहुत हिसाब किताब करने वाले लोग हैं, और खास करके इनके इनको छोड़ दो, मतलब इसके साथ भी उसका संग मत करो, और विग्रहम उत्तम ही उसके साथ झगड़ा मत करो, जो संग उत्तम लोग हैं उसके साथ विग्रह मत करो यानी कि झगड़ा मत करो। आगे बताया संध्यासु, संध्या काल में अभ्यवहार यानी कि आहार मत करो, स्त्री का सेवन मत करो, स्वप्न यानी कि सो मत, अध्ययन मत करो और चिंतन मत करो। ये पांच जो बातें हैं वो संध्या काल में नहीं करनी है। आप याद रखें, भोजन आप सूर्यास्त के या तो बहुत पहले ले ले, सूर्यास्त के समय पर मत ले, नहीं तो सूर्यास्त के बाद ले, बराबर है। देखिए संधि के काल पर भोजन नहीं लेना है, रह गया कोई बात नहीं, बाद में ले ले, लेकिन संध्या समय पर मत ले। आगे बताते शत्रु सत ग, गणा किरण गणिका पणिकासनम, जहां पर भी भोजन के लिए मत बैठ जाओ। कहाँ कहाँ मत, शत्रु के यहाँ मत बैठो, सत्र यानी कोई अननोन यज्ञ वगैरह हो रहा है, धार्मिक कार्य, वहां पर भोजन को मत जाओ। फिर कहते हैं गणिका, गणिका जो ऐसे व्यवसाय करते हैं उसके यहाँ मत लो, बड़े बड़े। फिर कोई जो अलका धंधा करता है उसके यहाँ पर भी अन्न मत लो। यानी यहाँ वाग्भट जी अन्न की शुद्धि की बात कर रहे हैं। हमारे यहाँ बताया जाता था कि धर्म का भाग जहाँ निकला नहीं है, भगवान का भाग जहाँ दसवां भाग जो निकलना चाहिए धर्म का, वो जिसने निकाला नहीं है उसके यहाँ पर भोजन करने का शास्त्रकार मना कर रहे हैं। क्यों? हमारी वृत्ति पर उसकी इफेक्ट होती है। वाग्भट जी को केवल शरीर का बात नहीं करनी है, केवल शरीर की, उनको हमारी चेतना की, उनको हमारी वृत्ति की भी बात करनी है। इसलिए वो बताते हैं कि यहाँ कहाँ भी भोजन मत ले लो, भोजन का प्रभाव वृत्ति पर और मन पर भी है, इसलिए यहाँ पर ये सारे के सारे ठिकाने बताए, वहां पर मत लो। और आपको कृष्ण की बात याद है, वो जब जाते हैं विष्टि करने के लिए तो वहां पर बहुत अच्छी मिठाइयाँ बनाई है दुर्योधन ने, बहुत सारे पकवान बना दिए, क्योंकि उसको ऐसा था कि विष्टिकार तो यही भोजन करेगा, वो तो राजा के मेहमान आए हैं और कृष्ण तो उस व्यक्ति अद की व्यक्ति है, तो वो तो स्टेटस से मेरे बराबर है, तो वो तो स्टेटस वालों के यहाँ ही भोजन कर, करेंगे। विदुर ने आमंत्रण दे दिया, विदुर के यहाँ गए, विदुर के पास तो इतनी सुख सुविधाएं थी नहीं, तो उन्होंने सामान्यता से कुछ भी सब्जी रोटी बनाई होगी, ऐसा बताते कि भाजी बनाई थी, अब क्या बनाया था पता नहीं, लेकिन कुछ भी बनाया होगा तो वो बनाया। अब दुर्योधन ने प्रश्न पूछा कि आ, मुझे छोड़कर, बराबर है, भीष्म द्रोणो परित्यज्य मां च परित्यज्य मधुसूदन किमर्थम विदुर के यहाँ क्यों आपने भोजन किया, किमर्थम भोजनम वृषलगेह भोजनम, तो किमर्थम कृतम वृषलगेह भोजनम, तो कृष्ण को ये पूछा है कि आपने वहां पर भोजन क्यों कहा, इतना जो नीचे स्तर का था, हमारे स्टेटस के बरोबर का व्यक्ति नहीं था, उसके यहाँ क्यों भोजन किया। कृष्ण ने अच्छा जवाब दिया है, संप्रीत्यानि भोज्यानि अन्नानि आपद्गतानि वा पुनः न संप्रीत्य से राजन न च आपद्गतो पुनः, यानी कि दो रीत से ही भोजन लिया जाता है, या तो अति प्रेम से या फिर जान चली जाने वाली हो, कुछ खाने का नहीं है तब कहीं पर भी भोजन कर लेना चाहिए, ये दो ही है। अभी ऐसी स्थिति मेरी है नहीं कि मुझे इतनी भूख है या नहीं मिलता हो, और दूसरा तेरा मेरे पर प्रेम है नहीं, इसके लिए मैंने आपके यहाँ भोजन नहीं किया। ये कृष्ण ने स्पष्ट दुर्योधन को बता दिया। किमर्थम पुंडरीकाक्ष वृषलगेह भोजनम, ये जब दुर्योधन ने पूछा तब कृष्ण ने बताया ऐसे वैसे घरों पर मैं भोजन नहीं करता हूँ। तो अब आपको भी ये ध्यान रखना है, कहीं देख लिया भोजन का समारंभ और घुस गए, कहीं का भी कह, किसी भी समय पर कर लिया, ऐसा नहीं करना है। भोजन का जो एक नियम है, एक आचार संहिता है, एक कोड ऑफ कंडक्ट है, उसका पालन करना है यदि आपको सात्विक रहना है तो। आगे बताते हैं, गात्र वक्त्र नखेर्वाद्यम हस्तकेशावधूननम, बार बार हीरो की तरह स्टाइल नहीं करनी है। अभी हम कहते हैं ना, ये आज लागू होता है, हस्तकेशावधूननम रोज करते लोग, बार बार ऐसे केस को संवारते हैं, बार बार दाढ़ी का ये करते हैं। ये अस्त उनको पता था कि ऐसा भी होने वाले, ऐसा भी पागलपन आने वाला है, कोई ऐसी हेयर स्टाइल करेगा। अभी हमारे पास एक स्टाफ में लड़की रखी थी, आईना लेकर आती थी, सम, वो मार्जनी लेकर आती थी, क्रीम लेकर आती थी, थोड़ा हुआ बाथरूम गई तुरंत बालों को ठीक किया, फिर कुछ भी हुआ थोड़ा ये आ गया तो तुरंत आईने को देख लिया कि मैं ठीक तो हूँ, मैं ठीक तो हूँ। तो वो डेटा के लिए रखी थी वो सेव ही नहीं कर पाई कुछ, वहाँ उसका मन ही नहीं था, मन था मैं कैसे लगूँ कैसी लगूँ उसके ऊपर ही था। तो ये पागलपन पता था वाग्भट को कि आगे काल युग में आने वाला है कि लोग जो लोग हेयर स्टाइल वाले हैं वो ऐसा पागलपन लगाने वाले हैं कि हस्तकेशावधनम करेंगे, दाढ़ी को बार बार संवारेंगे, बार बार बालों को संवारेंगे, बार बार आईना देखेंगे, तो ऐसा नहीं करना है। गात्र वक्त्र नखे, नखो वाद्य का काम नखों से नहीं लेना है, आ, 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 साधनों का काम नाखून से नहीं लेना है, नाखून को ऐसे ऐसे नहीं करना है किसी भी ऐसी परिस्थिति में, नाखून का साधनों की तरह उपयोग नहीं करना है। क्यों होता है, क्या कर क्या होता है इससे नाखून खराब हो सकते हैं, उसको कुनख बताया है। कुनख की जो संप्राप्ति है, कुनख के जो निदान है उसमें बताया है कि साधनों की तरह नखों का उपयोग करना वो होता है कुनख, बराबर है। आगे बताए तोयाग्नि पूज्य मध्येन यानम, मतलब तो यह अग्नि पूज्य व्यक्तियों के बीच में से जो दो, दो बात दो लोग बड़े बड़े बात कर रहे हो तो बीच में से नहीं निकलना है, बराबर है। फिर अग्नि रखी हो पूजन के लिए और अग्नि का कोई पूजन करता है तो वो दोनों के बीच में से भी नहीं निकलना है। ये एक भारतीय सभ्यता है और आप यदि भारतीय है तो स्कूल और कॉलेज में हमको भारतीय सभ्यता नहीं सिखाई गई है, तो वो आपको अवश्य जाननी है। हम वैदिक पेरेंटिंग की शिविर करते हैं, उसमें हम ये सारी की सारी भारतीय सभ्यता की बात करते हैं। आपको आश्चर्य लगेगा, आज जूठा कुछ पता नहीं होता है तो कहीं पर भी भोजन कर लेते हैं, लेकिन हम ये बताते हैं कि किस तरह से थाली रखनी है, कैसा अन्न खाना है और कैसी सभ्यता का पालन करना है। यहाँ पर बताया पूज्य व्यक्ति के बीच में से नहीं निकलना है। आगे कहते हैं विश्रम्भ स्वातंत्र्य स्त्री त्यजेत, यानी कि स्त्री को स्त्री के साथ पुरुष को पुरुष स्त्री दोनों को लागू होता है। अतिशय छूट भी नहीं देनी है और अतिशय बांधना भी नहीं है, मध्य भाव से रहना है। आगे कहते हैं आचार्य सर्वचेष्टासु लोक एव हि धीमतः, लौकिक व्यवहार जो भी करने हैं तो आ, ये कैसे करने हैं, तो लोग को आचार्य मानना है, पूरा लोक से कुछ ना कुछ हमको सीखना है, इसके लिए हमको लोक का अनुसरण करना है। वो एक बात याद रखिए, आपको लोक का अनुसरण करना है। आचार्य सर्वचेष्टासु लोक एव हि धीमतः, लौकिक कार्यों में लोक का अनुसरण करना है, लेकिन पारलौकिक कार्यों में लोक का अनुसरण नहीं करना है। गुरु वो नहीं जो लोग मानते हो, हाँ, लेकिन बाकी की बातें जो लोग मानते हो व्यवहार के रूप में सही वो करनी है, लेकिन गुरु को तो अलौकिक है, तत्वज्ञान अलौकिक है, उसमें लोगों का नहीं सुनना है, बराबर है। फिर अनुकुर्यात् तमेवादौ लौकिक अर्थे परीक्षकः, अनुकुर्यात् तमे एव मतलब जो अनुकरण करना है वो लौकिक अर्थों में ही लोक का अनुकरण करना है, पारलौकिक अर्थ में लोक का अनुकरण नहीं करना है, क्योंकि वो तो सारी जनता भ्रांति में है। वो जो धर्म मान रही है वो धर्म नहीं है, वो जो अच्छा मान रही है वो अच्छा भी नहीं हो सकता है। आगे कहते हैं नक्त दिनानि में यान्ति कथम भूतस्य संप्रति, प्रतिदिन आत्मनिरीक्षण करना है। क्या आत्मनिरीक्षण करना है कि मेरे दिन कैसे जाते हैं, कुछ मैं आत्मा का विकास तो कर पा रहा हूँ, कुछ मैं अपनी शक्ति का तो उपयोग कर रहा हूँ, मेरा जो ये जीवन गया तो इसमें मैंने सार्थक क्या पाया। ये पूरा का पूरा चिंतन रात को करना है आपको सोते वक्त। नक्त दिन नक्त दिना नक्तन नक्तन दिनानि में यान्ति कथम भूतस्य संप्रति, मेरे दिन और रात कैसे जा रहे हैं, बराबर है, या मैं कुछ प्राप्त कर रहा हूँ या ऐसे ही टाइम वेस्ट हो रहा है, मैंने कोई ऐसी संपदा अर्जित की है जो मेरे मरने के बाद भी आ सकती है, जिसको मृत्यु मिटा नहीं सकता है, ऐसी कोई भी संपदा आ, आ, मेरे पास है क्या, इसका चिंतन करना है।
आगे अंतिम जो सार रूप में पूरा का पूरा एक श्लोक दिया है, बराबर है, वो सद्वृत्त का पूरा का पूरा सार है चार बातों में। ये पूरा का पूरा जो सार रूप में चार बातें बताई है वाग्भट जी ने, तो ये क्या बताया है? आर्द्र संतानता त्यागः काय वाक चेतसां दमः स्वार्थ बुद्धि परार्थेषु पर्याप्तम इति सद्वृतम। ये चार पार्ट कर दे उसका तो ये चार भागों में पूरा सद्वृत्त आ जाता है। क्या क्या है? आर्द्र संतानता त्याग, यानी कि करुणापूर्ण हृदय रखना, बराबर, ये पहली बात है आर्द्र संतान। दूसरा त्याग करना, बराबर, ये दूसरी बात है। जरूरत से ज्यादा जो भी है उसका त्याग करते रहो, त्याग करते रहो, बराबर है। फिर कायवाक चेतसाम दमः, काया वाणी और चित्त का दमन करो। अयोग्य पर जा रहा है, अयोग्य सोच रहा है, अयोग्य कार्य कर रहा है, उसका दमन करो, कंट्रोल करो उसको, बराबर है। और चौथा है स्वार्थ बुद्धि परार्थेषु, पारलौकिक कार्यों में भी स्वार्थ जैसा ही उत्साह रखो। स्वार्थ बुद्धि परार्थेषु यानी कि अपना ही है ऐसा समझकर दूसरे का कार्य करो, समाज का कार्य करो, भगवान का कार्य अपना समझकर करो। मतलब स्वार्थ बुद्धि कहाँ रखो? परार्थेषु रखो। तो ये है पर्याप्तम इति सद्वृतम, यही पर्याप्त सद्वृत्त है। आप इतना पालन करेंगे, इसमें से बहुत सारी बातों का पालन करेंगे तो वाग्भट जी का परिश्रम सार्थक होगा। वाग्भट जी ने जो ये सूत्र ashtanga hridayam के दूसरे और सूत्र स्थान के दूसरे और तीसरे अध्याय में दिनचर्या और ऋतुचर्या के अध्याय अंतर्गत बताए हैं, उसका सार लेकर आप लोग समझ पाए। इस तरह का ये हमने प्रयत्न किया है कि आप इसमें से समझकर वाग्भट जी को अंजलि के रूप में कृतज्ञता पूर्वक कुछ ना कुछ तो पालन करोगे ही। आप ये सूत्र का मनन चिंतन करिए, बच्चों को ये सूत्र सिखाइए और कोई भी प्रश्न आपको रहे तो कमेंट में अवश्य लिखिए। आप आज एक वाग्भट जी के ध्यान में वाग्भट जी को साक्षी रखकर एक संकल्प ले लीजिए, मैं प्रतिदिन ayurveda का अध्ययन करूंगा, मैं प्रतिदिन ayurveda के ऊपर श्रद्धा को बढ़ाऊंगा और मेरे जैसे दस बीस लोग जितनी मेरी क्षमता है उसको मैं इस तरफ प्रेरित करूंगा। आप याद रखें, आज क्रिकेटर और एक्टर की भरमार है, उसका पूरा का पूरा हमारे पर आक्रमण है। हमको वाग्भट जी के सूत्रों के पास, सत्य के पास लोगों को पहुंचाना है, इसलिए हम आ, ये बातों को समाज तक पहुंचाए, वाग्भट जी को अंजलि अर्पण करें और इतना ज्ञान देने के लिए हम उसका कृतज्ञता स्मरण करेंगे। और खास करके ये सत्य हम समाज तक ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा पाए, ऐसी शक्ति की प्रार्थना करेंगे। तो ये जो सूत्र है वो अपने बच्चों को सिखाए और लोगों को समझाए और ये सूत्र का अनुसरण हम खुद करें, अनुसर और भी लोगों को इसके अनुसरण के लिए हम प्रेरित करें। इतना कहकर आज के वीडियो की हम परिसमाप्ति करते हैं। नमामि धन्वन्तरिमादिदेवं सुरासुरैर्वन्दितपादपद्मं लोके जरारुभयमृत्युनाशं धातारमीशं विविधौषधीनाम्।